फ्रेंड्स, अगर तो आपका एक makeup YouTube channel है और आप उसको ग्रो करना चाहते हो लेकिन वो आपसे ग्रो नहीं हो रहा, तो मैं आज आपको 11 से 12 ऐसे टॉपिक्स, ऐसी tips and tricks share करने वाला हूं जिसको सुनने के बाद और उस अपनी इस चैनल को इम्प्लीमेंट करने के बाद ये चीज़ मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आपकी जो वीडियोज़ है वो कहीं ना कहीं ज़रूर रैंक करेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Fahad Ali वीडियो की जानिब से एक और न्यू टॉपिक मैं आपके लिए लेके आया हूँ। फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा हट के है, बहुत ज़्यादा यूनिक है, how to grow makeup YouTube channel. Friends, यहाँ पे मैं आपसे बात शेयर करना चाह रहा हूँ, वो पर्सन जो कि मेकअप से रेलिवेंट काम कर रहे हैं या कोई आप कोई किसी प्रोडक्ट का रिव्यू कर रहे हैं, तो मैं आज आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी ऐसी मिस्टेक्स हैं जो कि आप लोग अपने चैनल के ऊपर रहते हुए करते हो, और साथ ही साथ मैं आपको ये चीज़ बताऊंगा कि आपने अपने ही मेकअप चैनल को किस तरीके से ग्रो करना है। और मुझे पूरा हंड्रेड परसेंट यकीन है अपने ऊपर, अपने इस चैनल के ऊपर, जहाँ पे fahad ali वीडियो का चैनल है, जहाँ पे बिल्कुल सच की बात की जाती है, सच के अलावा कोई भी ऐसी वीडियो नहीं बनती जो कि बिल्कुल फेक हो, या हम लोग ऐसा काम नहीं करते इस चैनल के ऊपर जो कि सिर्फ रैंकिंग को बढ़ाने के लिए हो। हम लोग यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सच की बात करते हैं। तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर वीडियो अच्छी लगे तो। जो मेकअप चैनल होते हैं ना, उनकी सबसे बड़ी और पहली मिस्टेक क्या होती है, वो होता है आपका अपना मोबाइल। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ कि आपकी कैमरे की क्वालिटी। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे और कैमरे के बीच में डिस्टेंस है, लेकिन जो मेकअप चैनल होता है ना, वो अगर एक पर्सन कोई फीमेल है, ज़्यादातर ये काम फीमेल्स कर रही हैं, तो वो क्या कर रही हैं, उनकी कोशिश होती है कि वो थोड़ा सा दूर बैठें। लेकिन मेरी रिकमेंडेशन के मुताबिक यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे अगर आप आगे हो और आपने अपना makeup channel grow करना है और यूट्यूब से अर्निंग करनी है, वो भी कैसे करनी है मैं आगे स्टेप बाय स्टेप आपसे शेयर करूंगा इंशाल्लाह। पहले नंबर पे कैमरे की मैं बात करना चाह रहा हूं, तो आप कोशिश करो कि आप कैमरे के क्लोज बैठो, ना कि दूर बैठो। आप कैमरे के अपने पास बैठो, ठीक है। उससे क्या होगा कि जो भी आप मेकअप शेयर कर रही हो, जो भी मेकअप आप शेयर कर रही हो, अपने ऊपर इंप्लीमेंट कर रहे हो, क्योंकि वो जब कैमरे के पास होगे तो मेरा ख्याल है लोगों को बेहतर तरीके से आइडिया होगा, क्योंकि आप लोग बेहतर जानते हैं इसमें लाइट भी होता है, डार्क भी मेकअप होता है। अब मैं अगर थोड़ा सा दूर बैठूंगा कैमरे से तो यूट्यूबर जो आपको देखने आया है तो वो कभी भी नहीं दिखेगा। और आप लोगों को आप लोगों को मैं टिप ये देना चाहता हूँ कि आप कोशिश करो कि वीडियो की क्वालिटी मेंटेन करो। जब आप वीडियो की क्वालिटी मेंटेन करोगे ना, जो मैं आपको आज इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताऊंगा, तो आप देखोगे कि आपका वीडियो वाला जो व्यूज़ है वीडियो के ऊपर अगर आ गया है तो वो ज़रूर आपकी वीडियो पाँच से आठ मिनट ज़रूर वॉच करेगा। तो सबसे पहले नंबर पे आपने क्या करना है, कैमरे की क्वालिटी मेंटेन करनी है।
और पास बैठना है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कैमरे को आपने 4K वाला जो आपका मूड होता है वो आपने सेलेक्ट करना है। आपने क्या करना है, अपने अपने कैमरे पे आना है। कैमरे पे आने के बाद वीडियो के ऑप्शन आती है, वीडियो के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे और सबसे ऊपर आपके पास सेटिंग की ऑप्शन आती है। सेटिंग के ऑप्शन के ऊपर आप लोग क्लिक करोगे, वहां पे आपको 1080 नजर आएगा। ये होता है रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन पे आके आपने क्या करना है, आपके पास 720 की भी ऑप्शन आएगी, 1080 की भी आएगी और 4K की भी आएगी। तो अगर आपका कैमरा 4K को सपोर्ट कर रहा है तो आप कोशिश करो, क्योंकि 4K को जब आप क्लिक करोगे ना तो उससे क्या होगा कि आपकी क्वालिटी में इंप्रूवमेंट आ जाएगी। तो आप क्या करो, 720 पे आपने शूट नहीं करनी आपकी अपनी वीडियो। अगर आप देखो कि मेरा एक चैनल है प्रॉब्लम सॉल्यूशन से रेलेवेंट, मैं इसको 720 पे करूं या 1080 पे करूं या 4K पे करूं, डजेंट मैटर, मेरे सब्सक्राइबर को इससे मैटर नहीं करता। लेकिन क्योंकि आपका makeup channel है तो आपको क्या करना है, एक तो क्लोज बैठना है, दूसरे नंबर पे आपने क्वालिटी मेंटेन करनी है कैमरे की, तो आपको 4K की वीडियो शूट करनी चाहिए। अगर किसी के कैमरे के अंदर 4K नहीं है तो आप कोशिश करो कि कम से कम 1080 के ऊपर आप अपनी वीडियो को शूट करो, ठीक है। उसके बाद मैं आपसे बात करता हूं कि लाइटिंग की। लाइटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ख़ास तौर पे आप लोगों के चैनल के ऊपर, मेकअप के चैनल के ऊपर। लाइटिंग से क्या होगा, आपने ना ही लाइटिंग ज़्यादा ओवर रखनी है, ना ही लाइटिंग ज़्यादा अंडर रखनी है, ठीक है। आपने एक लाइटिंग का एक बैलेंस रखना है। और आप लोग ये कोशिश कर लेना कि सबसे पहले जब आप वीडियो बनाने लगते हो, वीडियो बनाने के लिए आप लोग सामने बैठती हो जब कैमरे के, तो आप कोशिश करो कि पहले 10-15 सेकंड की वीडियो शूट करो अपने ही, और आप अपने अपने फेस को देखो कि कहीं पे कोई ऐसी एक्टिविटी तो नहीं हो रही, कहीं लाइट या डार्क ऐसी चीज़ तो नहीं हो रही, तो नहीं हो रही तो आप वहीं पे बैठो और वहीं पे अपना ट्राइपॉड या फिर आप मोनोपॉड, सॉरी मोनोपॉड तो नहीं यूज़ होगा, ट्राइपॉड यूज़ होगा आप लोगों के लिए, तो आप ट्राइपॉड यूज़ करो। और लाइटिंग की बात करता चलूँ तो मैं आपको दो टिप्स लाइटिंग के लाइटिंग के अंदर ही आपसे शेयर कर देता हूँ। ये लाइटिंग की सब कैटेगरी में आएगी। आप यहाँ पे रिंग लाइट भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और रिंग लाइट के अंदर वो वाली रिंग लाइट लेनी है जिसके अंदर आप मोबाइल स्टैंड कर सकते हो, ठीक है। तो रिंग लाइट ले लें। अगर किसी के पास रिंग लाइट के पैसे नहीं है तो वो किसी ऐसे कमरे में जाके शूट करे अपने जहां पे विंडो यानी कि बाहर से रोशनी ज़्यादा आती हो। और आपने क्या करना है, आपने रोशनी के सामने बैठना है बिल्कुल, और जो आपका दूसरा साइड कमरा होगा आपने लाइटिंग ऑफ कर देनी है। जब सारी लाइट्स ऑफ करेंगी और लाइटिंग के सामने बैठेंगी, कैमरे को लाइट्स के ये देखें ऐसे ऐसे रखना है, लाइट वहां से आ रही है और यहाँ पे कैमरा है और यहाँ पे मैं बैठा हूँ, पीछे लाइटिंग सारी बंद है। तो आप देखोगे कि आपके रिजल्ट में कितनी आ, कितना डिफरेंस आएगा। तो कैमरे की क्वालिटी, आपकी लाइटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है आपके makeup channel के ऊपर। उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ कि जो है ना आपके ब्यूटी पार्लर्स ब्यूटी पार्लर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस हैं, क्योंकि वो एक तो उनके पास टूल्स, उनके पास गैजेट्स बहुत ज़्यादा होते हैं और वो बड़े अच्छे तरीके से अपना एक ब्यूटी का चैनल या makeup channel जिसको हम कहते हैं वो मैनेज कर सकती हैं। और साथ ही साथ आपने क्या करना है कि आपके पास जो प्रोडक्ट्स आती हैं, और कोशिश करो कोशिश करो नंबर फोर नंबर जो फोर्थ है टिप का, वो ये है कि आप लोग कोशिश करें कि जो प्रोडक्ट्स आपके हाथ में हैं आपको एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं है। यूट्यूब के ऊपर कभी भी इन्वेस्टमेंट करते नहीं है, ये चीज़ माइंड में रखिएगा। आपने जो भी प्रोडक्ट लेनी है उसका आप कोशिश करो रिव्यूज़ भी करो उसके अंदर ही। अब ये जैसे वीवो वी ट्वेंटी मोबाइल है, इसके अंदर मैं पाँच छः अलग अलग वीडियोस बना सकता हूँ। इसी तरीके से अगर कोई क्रीम है, कोई आ, कोई भी चीज़ है, आप लोग बेहतर जानते हैं, कोई कलर है, कोई लिपस्टिक है, कुछ भी है, तो आप उसके अंदर चार पांच उसकी वीडियोस बना सकते हो, आप उसका रिव्यूज़ कर सकते हो। रिव्यूज़ करने को आपको दो फायदे होंगे। रिव्यूज़ करने के आपके दो फायदे होंगे। एक फ़ायदा ये होगा कि आपको रैंकिंग के चांसेस बहुत जल्दी मिलते हैं क्योंकि आप प्रोडक्ट रिव्यू कर रहे हो। दूसरे नंबर पे अगर आप किसी वजह से यूट्यूब के ऊपर कामयाब नहीं भी होते, किसी वजह से यूट्यूब पे कामयाब नहीं भी हो पाते, तो क्या होता है, जो इधर उधर का नेटवर्क होता है ना, यानी कि इधर उधर की जो चीज़ें होती हैं, कोई प्रोडक्ट, अब आपने अगर प्रोडक्ट रिव्यू किया किसी ऐसी लिपस्टिक के ऊपर जो कि कोई भी कंपनी, एबीसी कंपनी की है, लेकिन उसके कंपटीटर जो है वो काफ़ी ज़्यादा होंगे, तो वो आप लोगों से आपको ईमेल पे टच करेंगे कि आप हमारी प्रोडक्ट का रिव्यू करो। तो आप यूट्यूब से तो पैसे कमा रहे होंगे, तो आप क्या करोगे, एक एक्स्ट्रा इनकम जनरेट कर सकते हो प्रोडक्ट रिव्यूज़ को करके। आपने अपने चैनल के ऊपर कंसिस्टेंसी के ऊपर काम करना है कि आपने क्या करना है, आप रेगुलर बेसिस पे काम करो, ठीक है। अब रेगुलर बेसिस का मतलब कई यूट्यूबर्स ने रेगुलर रेगुलर का वर्ड इस्तेमाल कर करके ना लोगों को ना काफ़ी ज़्यादा मिसगाइड कर दिया है। रेगुलर का मतलब फ्रेंड्स ये होता है कि अगर आप तीन दिन में एक वीडियो अपलोड कर रहे हो ना आप, तो कोशिश करो तीन दिन बाद ही वीडियो अपलोड हो, ठीक है। तो आप रेगुलर बेसिस पे काम मत करो। अगर आपके पास टाइम है, आप ओपनली, कोई टेंशन नहीं है आपको, आप इजीली मैनेज कर सकते हो, then आप डेली बेसिस पे काम कर लो, कोई इशू नहीं है, रेगुलर काम करो, ये तो एक अच्छी बात है। लेकिन अक्सर आप देखते हो कि हम लोग सुनते हैं कि ब्रेक आ गई, कि आपको कोई, कोई, कोई किसी भी किस्म की प्रॉब्लम आ जाती है, तो हम क्या कहते हैं, चैनल को बंद कर देते हैं, चैनल को नहीं चला पाते, हम उसके ऊपर कुछ भी नहीं कर पाते। फिर दो महीने बाद याद आता कि यार मेरा चैनल था, मैं उसको रन करता हूँ या करती हूँ, तो फिर क्या होगा, तो आप उसको रन करते। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप बीच में ब्रेक भी आ जाती है ना, अक्सर यूट्यूबर्स कहते हैं कि वो चैनल डाउन हो जाता है, जबकि चैनल डाउन नहीं होता। अगर ब्रेक आ जाती है और आप उसके बाद जब यूट्यूब पे दोबारा आते हो और अच्छे कंटेंट के साथ आते हो तो वो ब्रेक एक्चुअली ब्रेक नहीं होती, आपका चैनल वहीं पे वहीं पे खड़ा होता है और आपको किसी भी किस्म की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती। और उसके बाद makeup channel को ग्रो करने का एक जो आपने चीज़, एक और जो चीज़ लेनी है ना फ्रेंड्स, वो है आपका माइक। माइक की अच्छी क्वालिटीज़ होनी चाहिए। अब माइक हज़ार रुपये का भी आ जाता है, माइक दस हज़ार का भी आता है, तो इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। कोई भी सस्ता सा माइक आप ले सकते हो, लेकिन जो इन्वेस्टमेंट करने वाली चीज़ है अगर आपकी, तो आपने वीडियो क्वालिटी पे कंप्रोमाइज़ नहीं करना, लाइटिंग पे कंप्रोमाइज़ कर, नहीं करना। अगर आप रिंग लाइट भी नहीं लेना चाहते तो साइडों पे दो आप बल्ब लगा सकते हो और उसके ऊपर आप काम कर सकते हो। उसके बाद क्योंकि वीडियो की क्वालिटी और ये चीज़ों को, सारी चीज़ों को मायने में रखते हुए ना, एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपका है थंबनेल। क्योंकि जो मेकअप होता है ना, ये काफ़ी क्लोजअप शॉट्स लेता है, लोग बारीकी से देखते हैं मेकअप वाले चैनल्स को, ठीक है। तो आपको जो थंबनेल होना चाहिए ना, वो ऐसा होना चाहिए कि किसी ने उस तरह का थंबनेल ना देखा हो। अच्छा, अब आपने क्या करना है, थंबनेल से रेलेवेंट मैं आपको एक टिप देता चलूं कि जो जो चीज़ की आपने वीडियो बनानी है ना, जिस भी टॉपिक के ऊपर, मेकअप पे, आपने पहले उस टॉपिक को यूट्यूब के ऊपर सर्च कर देना है। जब आप उसको सर्च करोगे ना, तो आपके सामने पहली जो चार पांच थंबनेल्स आएंगे ना, वो देखिएगा आप कितने अट्रैक्टिव होंगे। तो आपने कोशिश करना है वैसा ही थंबनेल आपने उसको बनाना है। अब जब वैसे ही थंबनेल बनाओगे ना, तो चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि आपका भी प्रोफेशनल थंबनेल होगा, ठीक है। उसके बाद एक और चीज़ बड़ी मैटर करती है, वो होती है आपके मेकअप के इक्विपमेंट्स। अब आपके जो मेकअप के जो टूल्स हैं फ्रेंड्स, वो ये होते हैं कि आपने कोशिश करनी है, अगेन मैं यही कहूँगा, इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। ये ना हो आप बहुत ज़्यादा अपने इक्विपमेंट्स के ऊपर पैसा लगा रहे, नहीं, अगर आप इक्विपमेंट से पैसा नहीं लगा सकते तो मत लगाना, लेकिन आपको पता है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ें मैनेज करने के लिए आपको पैसे लगाने पड़ते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, जब आपका चैनल ग्रो कर जाता है, चार हज़ार पब्लिक वॉच टाइम आपके चैनल पे आ जाता है और एक हज़ार के सब्सक्राइबर आ जाते हैं, तो then आपके चैनल पे मोनेटाइजेशन ऑन हो जाती है। और फिर आफ्टर मोनेटाइजेशन जो व्यूज़ आपके पास आ रहे होते हैं डेली बेसिस पे या रेगुलर बेसिस पे या हर एक मिनट बाद जो व्यूज़ आ रहे होते हैं, उनको फिर आपके चैनल पे एड्स नज़र आने लग जाते हैं, क्योंकि मोनेटाइजेशन ऑन हो जाती है, यूट्यूब आपके चैनल पे एड्स भेजता है। अब जो व्यूज़ उसको देखते हैं तो वो आपके एड्स भी नज़र आती हैं और फिर एड्स के बिहाफ पे आपको मोनेटाइजेशन ऑन करने से गूगल आपको पैसे देता है। और गूगल जो पैसे देता है वो गूगल का एक और प्लेटफॉर्म है जिसको गूगल एडसेंस कहते हैं। गूगल एडसेंस के अंदर हम अपना अकाउंट बनाते हैं, वो अकाउंट वेरीफाई होता है हमारा ईमेल आईडी से, हमारे आईडी कार्ड से, हमारे घर पे वो वेरिफिकेशन कोड आता है, वो कोड हम पिक करके, वो यूनिक कोड होता है, वो लगाते हैं गूगल एडसेंस में, तो हमारा अकाउंट वेरीफाई हो जाता है। आफ्टर वेरिफिकेशन जब ये चीज़ें हो जाती हैं तो आपके अकाउंट में स्लो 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 पैसे जंप करने लग जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं मेरे से कोई और मेकअप से रेलेवेंट कोई और किसी भी टॉपिक पे वीडियो बनाना, तो ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट्स लाजमी करके बताइएगा, क्योंकि कमेंट्स सब्सक्राइबर में पैसे नहीं लगते, लेकिन मेरी हौसला अफजाई ज़रूर होती है। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।